आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमें पूछ रखा है कि area of the region in which point P x y जो कि x ग्रेटर देन जीरो होगा lies करेगा सच दैट कि y less than equal to हमारा क्या है square root of sixteen minus x square and tan inverse y by x का जो मॉड है वो less than equal to pi by three होना चाहिए, ठीक है। तो इन दोनों से मिलकर जो एरिया बनेगा उसकी वैल्यू हमें बतानी है जहाँ पे x क्या होगा ग्रेटर देन जीरो होगा। ओके, तो देखो फर्स्ट अपन देखें तो फर्स्ट कर्व है हमारा y less than equal to square root of sixteen minus x square, ठीक है। तो इसको मैं ड्रॉ करने के लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले यहाँ पे एज्यूम कर लेता हूँ let y is equal to, ठीक है, y is equal to sixteen minus x square का स्क्वायर रूट, ठीक है। अब इसके बारे में अपन देखें तो अगर मैं स्क्वायर बोथ साइड कर दूँ तो ये लिखा हुआ y square equal to sixteen minus x square, यानी कि x square plus y square equal to sixteen. अब ये सर्कल हो गया, ठीक है। सर्कल अपन देखें तो x square plus y square equal to r square होता है स्टैंडर्ड फॉर्म सर्कल का, ठीक है। तो ये हमारा एक सर्कल है जिसका सेंटर जीरो जीरो है और रेडियस हमारा फोर यूनिट है, ठीक है। तो यहाँ से अपन सबसे पहले इसको ड्रॉ करते हैं, तो ये कोऑर्डिनेट एक्सिस है हमारा, ठीक है। ये हो गया मेरा एक्स एक्सिस और ये हमारा हो गया वाई एक्सिस। अब सेंटर हमारा जीरो जीरो है, ठीक है, centre zero zero and radius हमारा फोर यूनिट, तो ये हमारा कोई सर्कल होगा ऐसा कुछ, ठीक है। तो ये फोर यूनिट यानी कि ये हमारा फोर कॉमा जीरो है और ये हमारा जीरो कॉमा फोर हो गया, ठीक है। तो ये हो गया। अब देखो दूसरा अपन देखें तो ये जो सर्कल है इसमें अपन पार्ट अगर ड्रॉ करें तो y का वैल्यू हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव होगा। क्यों? क्योंकि देखो ये स्क्वायर रूट वाली क्वांटिटी लिखी हुई, ये तो हमेशा पॉजिटिव वैल्यू देगी, इसका मतलब y हमेशा पॉजिटिव होने वाला है। तो y पॉजिटिव होगा, इसका मतलब ये सर्कल जो है वो हाफ सर्कल बनेगा, नीचे वाला सर्कल नहीं बनेगा। तो मैं नीचे वाले को इरेज कर देता हूँ, तो नीचे वाले पोर्शन को मैंने इरेज कर दिया जहाँ पे नेगेटिव y था, ठीक है। अब पॉजिटिव y सिर्फ हमारा है, इसलिए हमारा सिर्फ फर्स्ट और सेकेंड क्वाड्रेंट में ग्राफ बन गया। सेकेंड अपन देखते हैं, सेकेंड हमारा ये रहा, ठीक है, tan inverse y by x, ठीक है। मैं लिखता हूँ यहाँ सेकेंड कर्व को, जो कि है tan inverse y by x, वो हमारा क्या है, इसका मॉड जो है less than equal to pi by three है। इसका मीनिंग क्या हो गया कि ये मेरा लाइक कर रहा होगा माइनस पाई बाई थ्री से लेके पाई बाई थ्री तक, ओके। तो ये मतलब हो गया। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि y बाई एक्स जो है वो हमारा कहाँ से कहाँ लाइक कर रहा होगा, tan tan minus pi by three से, ठीक है, tan minus pi by three, tan, ठीक है, टेन पाई बाई थ्री तक ये लाइक कर रहा होगा, ठीक है। अब देखो तो यहाँ से अपन देखें तो एक तो tan minus pi by three का वैल्यू क्या होता है, माइनस, ठीक है, माइनस रूट थ्री, ठीक है। तो ये वाई बाई एक्स की वैल्यू आ गई और ये टेन पाई बाई थ्री का वैल्यू होता है रूट थ्री, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो एक तो ये हमारा इक्वेशन बन रहा है, सेकंड इक्वेशन ये बन रहा, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, फर्स्ट अपन देखते हैं तो फर्स्ट हमारा है y by x greater than equal to minus root three, ठीक है। सेकेंड है y by x less than equal to root three. तो यहाँ से एक तो कर्व बना y greater than equal to minus root three times x और एक कर्व बना y less than equal to root three times x. तो दो स्ट्रेट लाइन बन गया एक तरह से, ठीक है। इसको अपन ड्रॉ करते हैं तो y is equal to minus root three x और y equal to root three x. तो ये हमारा दो स्ट्रेट लाइन है, ओके। दोनों का स्लोप एक का नेगेटिव है एक का पॉजिटिव है, तो एक तो नेगेटिव स्लोप हमारा ये होगा जो ओरिजिन से पास कर रहा है, ठीक है, ये हमारा एक स्ट्रेट लाइन हो गया, और दूसरा हमारा जस्ट पॉजिटिव में स्लोप हो जाएगा, यानी कि ये स्ट्रेट लाइन, ठीक है। तो ये दो स्ट्रेट लाइन हमने बना दिया, ठीक है, तो दो लाइन बना दिया हमने। देखो अब रीजन को ड्रॉ करने के लिए अपन क्या करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे मैं ओरिजिन को सेटिस्फाई कराता हूँ, तो ठीक है। देखो ये जो ओरिजिन है हमारा इसके जस्ट नीचे लाइक कर रहा है, फर्स्ट वाले कर्व की अपन बात करें तो, ठीक है, यानी कि ये जो सर्कल का हाफ प्रोफाइल था, तो इसमें जीरो जीरो को सेटिस्फाई कराओ, तो यहाँ पे zero less than equal to क्या आ जाएगा, sixteen, square root of sixteen, that is zero से बड़ा क्या फोर होता है, बिल्कुल होता है। इसका मतलब ये ओरिजिन की तरफ वाला जो रीजन है वही होगा, यानी कि ये रीजन का बात कर रहा है, इसके अंदर वाला रीजन हमारा हो जाएगा, ठीक है, ये वाला रीजन, ओके। अब देखो ये लाइन के लिए अपन देखते हैं, तो ये हमारा फर्स्ट लाइन था, ये सेकंड लाइन था, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ये हमारा फर्स्ट लाइन है और ये हमारा सेकंड लाइन है। फर्स्ट लाइन में हमारा क्या था, फर्स्ट लाइन हमारा ये वाला था, ठीक है, जो माइनस वाला था, ओके। तो इसमें मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले ओरिजिन को सेटिस्फाई नहीं करा के जीरो कॉमा फोर को सेटिस्फाई कराता हूँ, ठीक है। तो जीरो कॉमा फोर को अगर सेटिस्फाई कराऊँ तो यहाँ पे x का वैल्यू जीरो और y का वैल्यू फोर, तो फोर क्या greater than equal to zero है, बिल्कुल है। इसका मतलब इसके लिए हमारा ये रीजन हो जाएगा जो जीरो कॉमा फोर को लाइक करेगा, यानी कि फर्स्ट लाइन के लिए हमारा ये रीजन हो जाएगा, ठीक है, प्रीफरेबल रीजन। सेकंड के लिए अपन फिर से जीरो कॉमा फोर को सेटिस्फाई करा के देखते हैं, तो जीरो रखा और ये फोर रखा वैल्यू, तो क्या ये ट्रू होगा, फोर हमारा लेस होगा क्या जीरो से, नहीं। तो इसका मतलब इसके लिए जो रीजन है वो हमारा क्या हो जाएगा, अवे फ्रॉम this, ठीक है। तो ये रीजन हमारा हो जाएगा, ठीक है। अब इन तीनों का इंटरसेक्शन पार्ट देखें अपन, तो ये रीजन हमारा कलर हो रहा, ठीक है। तो इसकी वैल्यू हमसे पूछी गई थी बेसिकली, ओके, इस एरिया का वैल्यू कि क्या होगा इस एरिया का वैल्यू, ओके। अब अपन इस एरिया को निकालने के लिए ये जो कटिंग पॉइंट है उससे परपेंडिकुलर ड्रॉ करते हैं एक्स एक्सिस पे, तो ये कटिंग पॉइंट ए है मान लो, तो ए का कोऑर्डिनेट कैसे निकलेगा, तो ए का coordinate second line, second line हमारा क्या था, y equal to root three times x था, ठीक है। और ये जो हमारा कर्व था, ये कर्व हमारा क्या था, y equal to under root sixteen minus x square, ठीक है। तो ये हमारा कर्व था, इसमें अपन पुट कर देते हैं। तो यहाँ पे देखो मैं सॉल्व कर रहा हूँ, एक तो हमारा y is equal to square root of sixteen minus x square है और दूसरा y is equal to root three times x है। इन दोनों को सॉल्व करना है हमें, तो y का वैल्यू यहाँ पे रूट थ्री एक्स रख देता हूँ मैं, ठीक है। तो ये आ जाएगा सिक्सटीन माइनस एक्स स्क्वायर, दोनों तरफ स्क्वायर कर दो तो ये हो जाएगा three x square equal to sixteen minus x square, यानी कि four x square equal to sixteen, तो x square equal to four आ गया, मतलब x का वैल्यू प्लस माइनस टू मिला। अब देखो माइनस तो हो नहीं सकता क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, तो x का वैल्यू टू मिला, तो ये टू कॉमा जीरो ये पॉइंट है, ओके। अब देखो ये टू अगर हो गया है, अगर इसका एक्स कोऑर्डिनेट टू है तो ये इसमें लाई कर रहा है, तो इसका कोऑर्डिनेट क्या आ जाएगा, two square root of three, okay.
अब इस पॉइंट को अपन बी बोल देते हैं, इस पॉइंट को ओ। तो मैं क्या करता हूँ, राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकाल लेता हूँ सबसे पहले। तो एरिया अपन निकाल रहे हैं ओ ए बी का, ये कैसे निकलेगा, तो half into base into height से, ठीक है। तो ये हो जाएगा हाफ, बेस हमें मालूम है कितना है, टू, टू यूनिट है, तो टू, और हाइट हमारी क्या है, तो टू रूट थ्री है, ठीक है। तो ये टू रूट थ्री, तो बेसिकली ये मेरा क्या आ गया, two root three square unit आ गया। ओके, अब अपन क्या करेंगे, ये जो सेकंड एरिया है ये तो मैंने एरिया निकाला, इसको ए वन बोल देते हैं अपन। अब ए टू निकालते हैं, तो ए टू हमारा क्या है, ये जो प्रोफाइल है, ठीक है, इसके अंडर का एक्स एक्सिस का कर्व का एरिया है। मैं क्या करूंगा, टू से फोर तक एक स्ट्रिप को वेरी करा देता हूँ, ठीक है। तो टू से फोर एरिया अपन निकाल रहे हैं ए टू, ठीक है, वो हो जाएगा टू से फोर वाई डी एक्स, ओके, तो टू से फोर। अब इसके लिए हमारा जो कर्व का वाई है वो क्या है, square root of sixteen minus x square, तो यहाँ पे रख दूंगा square root of sixteen minus x square d x, ठीक है। अब इसका फॉर्मूला हमारा क्या होता है, अगर मेरे को इंटीग्रेशन करना हो square root of a square minus x square, तो इसका फॉर्मूला हमारा क्या होता है, डी एक्स, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है x by two square root of a square minus x square, ठीक है। और फिर ये हमारा क्या होता है, प्लस यहाँ पे a square by two sine inverse x by a होता है। सिमिलरली इस फार्मूला के अकॉर्डिंग इसको मैं यहाँ पे इंटीग्रेट करता हूँ, क्या हो जाएगा, एक्स बाई टू, ठीक है, square root of sixteen minus x square plus यहाँ पे क्या हो जाएगा, sixteen by two sine inverse x by four, ये आ जाएगा, ठीक है। लिमिट हमारी टू से फोर है, ओके। अब देखो अपन देखें तो एक बार फोर पुट करूंगा तो फोर पुट किया तो यहाँ पे सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन यानी कि जीरो बन गया, यहाँ पे फोर पुट किया एक्स की जगह पे, ओके, तो ये हमारा क्या आ जाएगा, four by four that is one, sine inverse one हमारा पाई बाई टू होता है तो ये आ गया, ठीक है, सिक्सटीन पाई बाई टू यानी कि फोर, ठीक है, तो सिक्सटीन पाई बाई फोर बन गया, ठीक है, तो ये पाई बाई टू यानी कि सिक्सटीन पाई बाई फोर। अब जब मैं टू पुट करूंगा तो यहाँ पे टू बाई टू यानी कि वन, ठीक है, तो ये वन बन गया और ये हमारा क्या हो जाएगा फोर, ठीक है, तो सिक्सटीन माइनस फोर यानी कि स्क्वायर रूट ऑफ ट्वेल्व, तो ये square root of twelve plus यहाँ पे क्या हो जाएगा sixteen by two that is eight, ठीक है, और ये हमारा क्या आ जाएगा sine inverse two by four यानी कि वन बाई टू, ठीक है, तो वन बाई टू का मतलब क्या हो गया कि sine inverse one by two हमारा क्या होता है पाई बाई सिक्स, तो ये आ गया पाई बाई सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से अपन देखें तो ये वैल्यू हमारा किसके इक्वल आ रहा, तो ये फोर से कैंसिल होगा, ठीक है, और ये हमारा टू थ्री जा सिक्स और टू फोर जा एट होता है, ठीक है, तो ये आ गया फोर पाई, ठीक है, और माइनस यहाँ पे अपन देख सकते हैं ये आ गया फोर पाई बाई थ्री और minus square root of twelve आ गया। अब four pi minus four pi by three का मतलब क्या हो जाएगा, ये twelve pi minus four pi that is eight pi, ठीक है, eight pi by three minus square root of twelve आ गया, तो ये एरिया ए टू आ गया। अब रिक्वायर्ड एरिया, रिक्वायर्ड एरिया को अगर मैं ए बोल दूँ तो वो हो जाएगा A one plus A two. A one हमारा क्या आया था, देखो ए वन हमने निकाल रखा था, ठीक है, ए वन अपन बात करें, ठीक है, तो ए वन हमने निकाला था two square root of three unit, ठीक है, तो टू Two square root of three, ठीक है। ए टू अपन इसमें ऐड कर दे तो ए टू हमने निकाला यहाँ पे eight pi by three, square root of twelve को मैं क्या लिख सकता हूँ, तो two square root of three ऐसा लिख सकता हूँ। अब इन दोनों को यहाँ पे अपन कैंसिल कर सकते हैं, तो एट पाई बाई थ्री हमारा क्या आ जाएगा, नेट एरिया, ठीक है। तो नेट एरिया हमारा क्या आ जाएगा, eight pi by three square units. This is our answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।